पास्कल का नियम, द्रवों में दाब के संबंध में पास्कल ने एक नियम दिया। इस नियम के अनुसार यदि कोई द्रव संतुलन में है तो उसमें दाब समान रूप से संचरित होता है। मतलब यह है कि अगर कोई बंद द्रव है और उसके किसी भी भाग पर अगर आप कोई दाब आरोपित करेंगे तो वो जो दाब होगा वो पूरे द्रव में उसी परिमाण में, मतलब उतना का उतना ही संचरित होगा। मतलब सरल भाषा में कहें तो कोई द्रव संतुलन में है तो उस पर जो भी आप दाब लगाएंगे वो उस पूरे द्रव में वैसा का वैसा जाएगा। यहाँ हम गुरुत्व के प्रभाव को नगण्य मान रहे हैं। तो क्या है पास्कल का नियम कि यदि कोई द्रव संतुलन में है तो उसमें दाब समान रूप से संचरित होता है। अब यहाँ हमने द्रव ले लिया है और हम पास्कल के नियम का क्या करने जा रहे हैं, प्रूफ करने जा रहे हैं। तो यहाँ हम क्या करेंगे, उसको प्रूव करने के लिए द्रव में दो बिंदु लेंगे और द्रव में दो बिंदु x और y लेंगे। तो देखिए हम द्रव में दो बिंदु इस तरीके से x और y लेंगे, x लिया और ये यहाँ हमने y लिया। तो द्रव में दो बिंदु हमने लिए हैं x और y, और इस xy को हम अक्ष मानकर, ये इस तरीके से xy को अक्ष मानकर एक लंबवृत्तीय बेलन की कल्पना करते हैं। तो इस प्रकार से आप चित्र बनाइएगा, x और y दो पॉइंट ले लीजिएगा और उसको अक्ष मानकर एक लंबवृत्तीय बेलन की आप कल्पना कीजिएगा। अब ऐसा हमने क्यों किया, क्योंकि हम ये बताना चाह रहे हैं कि दाब समान रूप से क्या होता है, संचरित होता है। तो दो पॉइंट लेना जरूरी थे, तो एक हमारा x हो गया और एक हमारा y हो गया। और हम ये प्रूव करेंगे कि इन दोनों बिंदुओं x और y पर दाब जो है वो समान रूप से संचरित हुआ है। तो चलिए कैसे कर पाएंगे इसको भी हम देख लेते हैं कि इस बेलन में अगर हम कह रहे हैं कि द्रव संतुलन में, जैसा कि ये पास्कल के नियम का कंडीशन है कि अगर द्रव संतुलन में है तो दाब समान रूप से संचरित होता है। तो हम कह रहे हैं कि इस बेलन में अगर द्रव संतुलन में है तो इसका मतलब ये हुआ कि द्रव द्वारा इस बेलन पर लगने वाले सभी बल भी क्या होंगे, संतुलित, संतुलन में होंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इसके पृष्ठ पर या इसके वृत्तीय फलकों पर जो भी बल लगेंगे वो एक दूसरे को संतुलित करेंगे। तो हमने कहा बेलन में अगर द्रव संतुलन में है तो इस पर लगने वाले सभी बल क्या होंगे, वो भी संतुलन में होंगे। तो इस तरीके से आप बलों को बताकर बता सकते हैं कि ये संतुलन में है।
तो अब सभी बल भी संतुलन में हो गए। अब थोड़ा सा बेलन के बारे में कुछ मान लेते हैं कि इस बेलन के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए है और जो इसका वृत्तीय फलक एक्स है उस पर दाब P1 है और Y पर दाब P2 है। हमें सिद्ध करना है P1 बराबर P2। तो आपने X पर दाब को P1 मान लिया और Y पर दाब को P2 मान लिया है और इसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को A मान लिया है। अब आपको पता है कि ऐसा क्यों माना गया है, क्योंकि देखिए दाब है और क्षेत्रफल है और आपका चूंकि द्रव संतुलन में है तो हमें कहने पर पड़ेगा कि फलक X पर जो बल लग रहा है वही फलक Y पर बल के बराबर होगा। मतलब द्रव संतुलन में है तो फलकों पर जो लगने वाले बल होंगे वे भी तो एक दूसरे को क्या करेंगे, संतुलित कर रहे होंगे। तो इसलिए दाब और क्षेत्रफल आपका लेना पहले जरूरी है, ताकि आप जो बल का हमारा फार्मूला है दाब गुणित क्षेत्रफल, उससे इसको बता सकें। तो द्रव संतुलन में है तो स्पष्ट रूप से फिर क्या हो गया, ये आपका सिरे x पर दाब को क्या माना हुआ है P1 और सिरे y पर दाब को क्या माना है P2 और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या ले लिया, A ले लिया। तो ऐसी परिस्थिति में क्या कहेंगे हम कि x केंद्र वाले वृत्तीय फलक पर जो बल होगा, क्योंकि द्रव संतुलन में यहाँ लिखा है बेलन में द्रव संतुलन में है, तो x केंद्र वाले वृत्तीय फलक पर बल बराबर हो जाएगा y केंद्र वाले वृत्तीय फलक पर बल। मतलब ये यहाँ का जो वृत्तीय फलक है इस पर जो बल होगा और वो इस पर जो बल होगा, ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ऐसा क्यों माना आपने, क्योंकि द्रव क्या है, संतुलन में है, और द्रव संतुलन में है तो इसका मतलब ये इस पर लगने वाले बल भी क्या होंगे, संतुलन में होंगे। तो इसके सरफेसेस पर लगने वाले बलों ने भी एक दूसरे को संतुलित कर दिया और वृत्तीय फलकों पर लगने वाले बलों ने भी एक दूसरे को संतुलित कर दिया। तो हमने कहा एक्स केंद्र वाले वृत्तीय फलक पर बल बराबर वाई केंद्र वाले वृत्तीय फलक पर बल। तो ये याद रखना है कि अगर द्रव संतुलन में है तो जो बल है वो बराबर हो रहे हैं, और बल बराबर हो रहे हैं तो उसको हमको दाब गुणित क्षेत्रफल लिखना पड़ेगा। इसलिए हमने एक्स सिरे पर दाब को P1 मान लिया और वाई सिरे पर दाब को P2 मान लिया। तो अब आपका बल बराबर क्या हो गया, दाब गुणित क्षेत्रफल। तो दाब क्या है, यहाँ पर दाब कितना है P1, क्षेत्रफल कितना है A, बराबर है क्षेत्रफल तो यहाँ भी है यहाँ भी है। यहाँ दाब कितना है P2, क्षेत्रफल कितना है A। तो x केंद्र वाले वृत्तीय फलक पर बल हो जाएगा P1 A और y केंद्र वाले वृत्तीय फलक पर बल हो जाएगा P2 A। देखिए बल बराबर दाब गुणित क्षेत्रफल, तो इधर का दाब देखिए P1, इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A, इधर का दाब P2, इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A। तो देखिए अब A से A क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है। अब A से A cancel होगा तो क्या बचेगा आपके पास, P1 is equal to P2। तो आपने कह दिया कि द्रव संतुलन में है, ये कंडीशन तो यहाँ लगी गई कि बेलन में द्रव संतुलन में है, तो दाब क्या हो गया, समान रूप से संचरित हो गया, मतलब ये भी उतना ही है जितना ये है। मतलब अगर द्रव संतुलन में है तो द्रव के किसी भी एक भाग पर आरोपित जो भी दाब दाब होगा वो उस द्रव में समान रूप से संचरित होगा। यही पास्कल का नियम है, बहुत सरल मैंने आपको बता दिया है। यही आंसर आप एग्जाम के अंदर लिखिएगा, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। धन्यवाद।